गुड आफ्टरनून दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इंडिया के largest platform WiFi study part of Unacademy. तो आप सभी लोग मस्त होंगे, बिंदास होंगे, झक्कास होंगे। तो चलिए आज आप लोगों के लिए मैं session लेके आया हूं जो कि है age, उम्र पे आधारित क्वेश्चन। तो आप लोगों ने इस चैप्टर पे एक दो क्वेश्चन कभी रीजनिंग में मिल जाता है, कभी maths में मिल जाता है, बहुत ये प्रॉब्लम होता है SSC BANK के एग्जाम में। तो इसके बहुत सारे क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे। आ, सबसे पहले आप सभी का एक बार आ, फिर से स्वागत है और सभी को मेरा नमस्ते। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आप सभी लोग, ये मेरे बारे में इंफॉर्मेशन है जो आपको, और आप लोग अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे क्लास आते हैं तो 11 एम पे मॉर्निंग क्लास होती है, आप लोग इसे ज्वाइन कर सकते हैं। अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लीजिए, वहां पे आपको सारी क्लासेस जो हैं फॉलो कर लेना, वहां पे आपको सारी क्लासेस का नोटिफिकेशन भी मिलता रहेगा। ये प्लस क्लासेस यदि आपको चाहिए तो प्लस क्लास के सब्सक्रिप्शन है, ये आपके प्राइस हैं 24 मंथ का, 12 मंथ का और 6 मंथ का। मंथली पे ये लगेगा, बट जो आप पूरा पैकेज लेंगे तो आपका ये पूरा पड़ेगा। बट यदि आप ये सुंदर सा नाम रेफरल कोड में यूज करते हो तो 10% का आपको एडिशनल डिस्काउंट मिल जाएगा बच्चों। और इसको लेते ही आपको ये सारे फैसिलिटीज मिल जाएंगी, personal guideline, live test, weekly test, structure course, unlimited course और स्टडी स्ट्रक्चर, सारी चीजें आपको मिल जाएंगी। Hello hi Abhishek Chaudhary. Question पे आते हैं, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये, सभी लोग इसे ट्राई करें। इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा फटाफट। अच्छा वीडियो शेयर कर दो बच्चों आप सभी लोग। लास्ट क्लास में आप लोगों ने age पढ़ा था, सॉरी एवरेज पढ़ा था। इस क्लास में अब हम लोग पढ़ेंगे उम्र, उम्र पे आधारित क्वेश्चन। सभी लोग ट्राई करें फटाफट, क्या आएगा क्वेश्चन का आंसर, फटाफट ट्राई करें। Hello hi Akash, Gulshan hi. अच्छा सभी लोग वीडियो को शेयर कर दो बच्चों। निकिता हाय सर, एक बात पूछे बेटा, दो बात पूछो, एक क्यों पूछोगे, एक के साथ एक डिस्काउंट, दो पूछो। हेलो हाय। अच्छा सभी लोग फटाफट वीडियो तो शेयर कर दो बच्चों। Deepanshu hi, Trilochan Mahi very good, सभी को वेरी गुड मॉर्निंग। अच्छा क्वेश्चन तो दिख रहा होगा बच्चों। हेलो हाय सभी लोग, अच्छा आ जाओ पहले, फिर हम लोग क्वेश्चन को डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं।
चलिए चालू करते हैं। विशाल यादव बेटा खुश रहो, मुस्कुराते रहो। कह रहा दस वर्ष पहले सुनील और सोना की आयु का अनुपात पांच एक्स और छह एक्स। बेटा रेशियो के यदि हम नंबर में कन्वर्ट करते हैं तो कोई कांस्टेंट नंबर लिखते हैं। कांस्टेंट नंबर यदि हम लिखें पांच एक्स और छह एक्स, ये दस साल पहले था। बट यदि हम प्रेजेंट ईयर निकालें तो क्या हम ये लिख सकते हैं, पहले हम बेसिक से बताते हैं फाइव एक्स प्लस टेन और सिक्स एक्स प्लस टेन। पांच वर्ष बाद, अच्छा फिर प्रेजेंट ये आ गया, इसके पांच साल बाद, फिर पांच साल बाद तो पांच और जोड़ेंगे बच्चों, उनकी आयु का अनुपात जो होता है ये आठ रेशो नौ हो जाता है बच्चों। ये हम सिंपली सॉल्व कर सकते हैं क्वेश्चन को, और आप इसे सॉल्व करके सॉल्व कर सकते हैं। जैसे फाइव एक्स और six x plus five fifteen plus fifteen eight upon nine, यहां से एक्स की वैल्यू सॉल्व कर लेंगे, आपको मिल जाएगा। यदि हम इसे सॉल्व करें तो पैंतालीस एक्स, एक सौ पैंतीस एक्स, एक सौ पैंतीस और ये कितना आ जाएगा फोर्टी एट, एक सौ बीस। यदि हम थ्री एक्स बराबर यदि देखें तो ये वैल्यू कितनी आ गई पंद्रह, x equal to five, x equal to five. तो आपको क्या निकालना है, वर्तमान आयु निकालनी, तो वर्तमान आयु टेन आएगा, five x plus ten, six x plus ten, ये वर्तमान आएगा, दस साल पहले इतना था। तो यदि पांच वैल्यू रखेंगे, पचपन पच्चीस, दस पैंतीस, पांच छक्का तीस, दस चालीस, तो आपका रेशियो निकालेंगे तो कितना आ जाएगा पांच सत्ते पैंतीस, पांच आठ चालीस, सात रेशियो आठ आपका उत्तर है। Option B is right answer. ये आपका ऑप्शन आएगा सात रेशियो आठ। बट ये बेसिक सोल्यूशन है, हमें बेसिक नहीं करना, हमें एग्जाम में ट्रिक से करना है, तो कैसे करते हैं चलिए बताते हैं। सबसे पहले आपको देखो जो पांच रेशियो छह, फिर कितना रेशियो आ गया आठ रेशियो नाइन। ये दस साल पहले है ना बच्चों, तो ये बताओ ये माइनस दस साल पहले, तो मतलब माइनस टेन दस साल पहले, टेन ईयर बिफोर, फिर after five year, after five year ये हो जाता है, आफ्टर फाइव ईयर ये हो जाता है। क्लियर है कि नहीं? आफ्टर फाइव ईयर ये हो जाता है, Sultanpur, okay, after five year ये हो जाता है। बताओ बच्चों ये गैप कितने का आएगा, सभी लोग बताओ ये गैप कितने का है, बिफोर और आफ्टर में गैप कितने का है, बोलो। अरे बोलो मेरे भाई, बिफोर एंड आफ्टर में गैप कितने का है? आप बोलोगे बिफोर एंड आफ्टर में माइनस टेन से प्लस फाइव ये प्लस है, और ये माइनस टेन से प्लस फाइव का गैप फिफ्टीन का आया। तो क्या आपका यहां पे कितना गैप आ रहा है, थ्री यूनिट, ये भी थ्री यूनिट, प्रत्येक तीन यूनिट बराबर क्या पंद्रह ईयर के हैं कि नहीं? बोलो हाँ कि ना बेटा, बोलो, यही तो है, बोलो। अच्छा पंद्रह यूनिट ये है तो बेटा एक बात बताओ, टेन ईयर बिफोर ये था तो मतलब ये एक यूनिट बराबर कितना आ गया, पांच ईयर। तो पांच यूनिट बराबर कितना आ गया पच्चीस, और ये कितना तीस, ये दस साल पच्चीस और तीस, ये दस साल पहले, तो मतलब वर्तमान हम प्रेजेंट देखेंगे बेटा कितना आ जाएगा प्रेजेंट, तो हमें दस जोड़ना पड़ेगा, twenty five plus ten and thirty plus ten, then will be thirty five and forty, the ratio will be कितना आ जाएगा सेवन रेशियो एट। क्या क्लियर है? बोलो हाँ कि ना। सेवन रेशियो एट क्लियर हुआ कि नहीं बच्चों? बोलो हाँ कि ना। ये सेवन रेशियो एट होगा कि नहीं? सभी को ये बात क्लियर है कि नहीं? अच्छा फटाफट सभी लोग वीडियो तो शेयर कर दो बच्चों। Very good afternoon, very good afternoon, very good afternoon. Clear है सबको? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, इसे ट्राई करो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? टाइमर आपका ये थर्टी सेकंड है, इसे ट्राई करो। Very good afternoon Abhishek Roy, सभी लोग इस क्वेश्चन को ट्राई करें, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? विवाह के समय पति और पत्नी उसकी आयु की औसत आयु पच्चीस वर्ष थी, सात वर्ष बाद पति पत्नी बेटे की औसत आयु बाईस वर्ष है। आपको ये बताना है क्वेश्चन। सभी लोग देखो वंस मोर, एक क्वेश्चन और आ गया। विवाह के समय पति और पत्नी की औसत आयु कितनी थी? पच्चीस वर्ष। अच्छा पति पत्नी की आयु पच्चीस वर्ष थी, सम कितना आ जाएगा विवाह के समय? सम यदि सम निकालेंगे, सम कितना आ जाएगा? हस्बैंड और वाइफ का सम यदि सम निकाले तो पच्चीस गुणे दो इक्वल टू पचास होगा कि नहीं? बोलो हाँ कि ना बच्चों, पचास होगा कि नहीं? बोलो हाँ कि ना। फिर क्या कह रहा है? सात वर्ष बाद पति पत्नी और उनके बेटे की आयु। अच्छा सात वर्ष बाद पति पत्नी और बेटे की आयु। ओके, आप आराम आराम से पढ़ना चाहते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आराम आराम से पढ़ा देंगे बेटा। बट इस क्वेश्चन को चलो देखते हैं। सात वर्ष क्या कह रहा है बेटा? <clears throat> सात वर्ष बाद। अच्छा सात वर्ष बाद बेटा यदि देखा जाए तो हस्बैंड और वाइफ कितना आ जाएगा? तो सात वर्ष बाद हस्बैंड और वाइफ कितना हो जाएगा? फिफ्टी। अच्छा सेवन इसमें ऐड होगा, सेवन ये फोर्टीन ऐड होगा, तो ये वैल्यू क्या सिक्सटी फोर हो जाएगी? बोलो बच्चों। ठीक, अब ये कह रहा है कि औसत आयु इनकी ये हो गई, हस्बैंड और वाइफ प्लस चाइल्ड, इनकी औसत आयु कितनी हो गई? ट्वेंटी टू, तो इसको मल्टीप्लाई करें कितना सिक्सटी सिक्स, तो बेटा कितना ज्यादा बढ़ा? दो, दो ही तो है इस। बोलो डी क्लियर हुआ कि नहीं? समझ में आया बेटा? अभिषेक चौधरी समझ में आया कि नहीं? औसत जो हमने निकाला ये तीन बटे बाईस, तो हमने तीन से इसको सॉल्व किया, छाछठ आ गया ना। क्लियर है कि नहीं? अच्छा आप सभी लोग वीडियो को लाइक तो करते जाओ ना बच्चों।
क्लियर है ना बेटा? पांच साल नहीं आएगा। क्लियर है? अगला क्वेश्चन ट्राई करो, सभी लोग इसे ट्राई करो। अच्छा आप सभी लोग लाइक तो करते जाओ क्लास को, अच्छा लगेगा सबको, लाइक करते जाओ, फटाफट लाइक करते जाओ। बेटा हमने दोबारा इसमें क्या था, जैसे देखो इसमें हस्बैंड और वाइफ प्रत्येक की पच्चीस पच्चीस से टोटल पचास हो गया, सात साल बाद तो सात इसमें जुड़ेगा, सात इसमें जुड़ेगा, चौदह जुड़ जाएगा तो चौसठ हो गया। फिर इन तीनों की औसत आयु बाईस है तो टोटल छाछठ हो गया, चौसठ से छाछठ कितना, दो बढ़ा, दो आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करो, पोल आपका ये है, फटाफट बताओ बच्चों क्या आएगा आंसर। ठीक है, इसे ट्राई करो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? मेरी चचेरी बहन की आयु मेरी आयु से दुगनी है। सभी लोग ट्राई करो। देखो क्वेश्चन बहुत इजी था और हो गया। जैसे कह रहे हैं मेरी चचेरी बहन, मैंने एक बहन की, मेरी चचेरी बहन, मेरी चचेरी बहन की आयु मेरी आयु से, मेरी आयु एक्स थी, मेरी चचेरी बहन की आयु टू एक्स है, इसका डिफरेंस बीस, तो एक्स बिल भी क्या ट्वेंटी, तो मेरी उम्र क्या बीस ही तो आएगी, मेरी उम्र एक्स थी, मेरी चचेरी बहन टू एक्स थी। बोलो हाँ कि ना? क्लियर है कि नहीं? क्लियर है बच्चों? नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा फटाफट बताओ। इसको ट्राई करो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? अच्छा आप लोग स्पेशल क्लास जरूर देखो बेटा, ठीक है, इसे ट्राई करो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा फटाफट बताओ। ये थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है। अच्छा लाइक तो करते जाओ, अभी इजी क्वेश्चन बोल रहे थे, अब देखो थोड़ा सा कैलकुलेटिव आ गया। सोलह लड़कों के समूह की औसत आयु इक्कीस है। आपको टाइमर मैं देता हूं बच्चों, सब लोग ट्राई करें। चलिए फटाफट बताइए।
शिवा, शिवम कुमार, आपको जीरो लेवल से पढ़ना है तो आप अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे फॉलो कर लो, वहां पे डेली आपको जीरो लेवल से पढ़ाया जाता है, ठीक है बेटा। चलिए, सोलह लड़कों के समूह की औसत आयु कितनी? इक्कीस वर्ष है। सोलह लड़कों के समूह की औसत आयु कितनी? इक्कीस वर्ष है। सोलह लड़कों की औसत आयु, औसत समूह इक्कीस वर्ष है। तो यदि हम सोलह लड़कों के तो सम कितना आ जाएगा? यदि सम निकालें तो इक्कीस गुणे सोलह, थ्री थ्री सिक्स, बोलो हाँ कि ना? थ्री थ्री सिक्स आएगा कि नहीं? बोलो हाँ कि ना बच्चों? थ्री थ्री सिक्स आएगा। इतना क्लियर है कि नहीं? अब ये कह रहा है कि आ, यदि पंद्रह वर्ष और अठारह वर्ष के आयु के दो लड़के समूह छोड़ दें, पंद्रह और अठारह, तो बेटा यहाँ पे सोलह लोग तब चौदह लोग हो गए। यदि चौदह लोगों की कितना आ जाएगी? थ्री थ्री सिक्स माइनस पंद्रह और अठारह हम माइनस करेंगे ना, ये दोनों का सम, तो तैतीस माइनस कर देंगे तो आपके चौदह लोगों का कितना आ जाएगा सम? यदि हम तैतीस है आठ पांच तेरह और दो दो तैतीस, तो यदि हम इसे थ्री जीरो थ्री लिखेंगे ना, सम आ गया कि नहीं? बोलो हाँ कि ना? ठीक है, सम आ जाएगा। इतने लोग छोड़ के चले गए ना बच्चों, भाई टोटल इतना है तो छोड़ के चले गए कि नहीं? बोलो हाँ कि ना? बोलो क्लियर है कि नहीं? बोलो क्लियर है कि नहीं? सबको सबको समझ में आया कि नहीं? तो एक्चुअली ये जो हमने पंद्रह और अठारह माइनस किया थ्री थ्री सिक्स से, तो ये थर्टी थ्री माइनस हुआ, थर्टी थ्री माइनस हुआ तो क्या थ्री जीरो थ्री हुआ कि नहीं? बोलो हाँ कि ना बच्चों? अब ये कह रहा है कि ट्वेंटी फोर ईयर, अब ये कह रहा है कि ट्वेंटी फोर वर्ष की आयु वाला एक लड़का समूह में शामिल हो जाता है। ट्वेंटी फोर का यदि मैं इसमें ऐड कर दूं तो ये वैल्यू क्या मैं इसे लिख सकता हूं? Three two seven, three two seven हो गया। समूह की नई औसत आयु क्या होगी? समूह की नई औसत आयु क्या होगी? अच्छा सुनो, चौबीस वर्ष की आयु का एक लड़का, तो अब कितना आ गया? पंद्रह हो गया ना, बोलो बेटा हाँ कि ना? सोलह हुआ, छोड़ देता है, चौबीस वर्ष की आयु का एक लड़का शामिल हो जाता है, तो नई औसत आयु क्या होगा? सोलह लड़के हुए। ये समझ में आ रहा है कि नहीं बच्चों? बोलो हाँ कि ना? इतनी बात क्लियर है कि नहीं? अच्छा ट्वेंटी फोर होगा, कितना है? अठारह, आठ पांच तेरह और थ्री जीरो थ्री और चौबीस, ठीक है। तो चौबीस हम यदि जोड़ देंगे तो ये तीन सौ सत्ताईस आ जाएगा। अभी क्या है कि ये पंद्रह आ जाएगा, तो यदि पंद्रह से हम इसे डिवाइड करेंगे तो ये थ्री टू सेवन कितने लोगों का आ गया? चौदह थे। अब बेटा एक ये और आ गया, तो चौदह एक पंद्रह टोटल हो गए, तो ये पंद्रह लोगों में डिवाइड होगा, तो पंद्रह से इसे डिवाइड करेंगे, पंद्रह दूनी तीस, ठीक है, पच्चीस, क्वेश्चन में कोई मिस्टेक्स नहीं है बच्चा, ठीक है, कोई मिस्टेक्स नहीं है क्वेश्चन में। क्वेश्चन में क्या मिस्टेक है? ऑप्शन में मिस्टेक्स हो सकती है, क्वेश्चन में मिस्टेक्स नहीं है। यदि हम पंद्रह से इसे डिवाइड करें, पंद्रह दूनी तीस और फिर आ, आ, कितना आ रहा है पच्चीस, पंद्रह इक्यानवे पंद्रह और पंद्रह दस, तो ट्वेंटी वन पॉइंट कुछ आएगा। तो ट्वेंटी वन पॉइंट कुछ है तो अप्रोक्सीमेट यदि बोला जाए तो ट्वेंटी वन पॉइंट एट होगा ना, ट्वेंटी वन पॉइंट एट। तो यदि हम औसत आयु यदि अप्रोक्सीमेट निकालें तो ट्वेंटी वन आपका राइट आंसर होगा। क्लियर है ना? ट्वेंटी वन पॉइंट एट आएगा, ट्वेंटी वन के आसपास आप आंसर बोल सकते हैं। अच्छा सभी लोग यार भाई देखो लाइक कर दो यार, तुम लोग इतने मेरे प्यारे बच्चे हो और मेरे दुलारे भाइयों बहनों, थोड़ा सा लाइक कर दो यार, क्या चलता है, ठीक है। वैसे क्लास पसंद आए तो लाइक कर दो, ठीक है ना आए कोई बात नहीं भाई, चॉइस इज योर। इसको ट्राई करो। पूनम रजनी की वर्तमान है बेटा, टाइमर आपका ये है, फटाफट बताओ, फटाफट बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। 22 भी ले सकते हैं, बट एक्चुअली रॉन्ग क्वेश्चन नहीं था गोविंद, ऑप्शन में मिस्टेक्स थी, ऑप्शन इनकरेक्ट हम बोल सकते हैं, ठीक है बच्चों, ऑप्शन इनकरेक्ट बोल सकते हैं, तो ऑप्शन में कुछ भी हो सकता है। ट्राई दिस वन, टाइमर आपका खत्म होता है बच्चों। देखो इसको ट्राई करते हैं, चलो इसको करते हैं। क्वेश्चन ये कह रहा है बेटा कि question number fifth, question number fifth ये कह रहा है कि आ, पूनम एंड राहुल, कह रहा है पूनम और राहुल, देखो बेटा पूनम और रजनी सॉरी की वर्तमान आयु राहुल की वर्तमान आयु से 25 वर्ष अधिक है। यदि वर्तमान आयु में रजनी राहुल से पांच साल बड़ी है। देखो पूनम, पूनम रजनी राहुल, ये पूनम हो गया, ये रजनी हो गया और ये राहुल हो गया। पूनम हो गया, रजनी हो गया, राहुल हो गया। क्लियर है कि नहीं? पूनम, रजनी और राहुल। यदि हम बात करें पूनम की, रजनी की और राहुल की, अब ये कह रहा है कि पूनम, रजनी, राहुल, क्वेश्चन देखो ध्यान से समझना, आपको अच्छे से इस क्वेश्चन को करना है कि जो पूनम है, <clears throat> पूनम और रजनी की कुल वर्तमान आयु राहुल की वर्तमान आयु से 25 वर्ष अधिक है। तो देखो जैसे मैंने पूनम को लिखा, यहां पे लिखता हूं पूनम और रजनी, जो रजनी है, जो यदि वर्तमान आयु में रजनी की राहुल से पांच साल बड़ी है, तो भाई रजनी जो होगा राहुल से पांच साल बड़ी होगी कि नहीं? तो ये रजनी जो होगी इसको क्या मैं ये लिख सकता हूं, और इन दो पूनम और रजनी जो है, ये दोनों जो है राहुल से पांच साल बड़ी है, पांच साल राहुल, तो क्या मैं इसको यही लिखूंगा कि नहीं? बोलो हाँ कि ना। पच्चीस, पच्चीस है ये, तो राहुल बेटा समझ में आ रहा है ना सबके, राहुल प्लस ट्वेंटी फाइव, क्या ये सॉल्व हो सकता है? बोलो बच्चों, समझ में आ रहा है कि नहीं ये? बोलो, ये क्वेश्चन समझ में आ रही बच्चों? सभी लोग बोलो। ठीक, यहां से हम राहुल राहुल कट जाएगा, तो क्या बेटा आपका पूनम इक्वल टू बीस साल आ गया, पच्चीस पांच बीस। आपसे पूनम की वर्तमान आयु पूछा है, बीस is the right answer, twenty. Clear हुआ कि नहीं? आप बेटा डेली फॉलो करो, अच्छे से हो जाएगा। क्लियर है कि नहीं? बोलो हाँ कि ना। जो रजनी है वो Rahul plus five according to question, जो क्वेश्चन कह रहा है हमने वही तो किया। क्वेश्चन को बेटा पढ़ना सीखो। और मैं आपको बता दूं, हिस्ट्री में कोई भी हो, मैथ उसी की अच्छी हुई है जिसने क्वेश्चन की लैंग्वेज अच्छे से पढ़ा है। ठीक है, फिर से समझना, क्वेश्चन की लैंग्वेज अच्छे से पढ़ो, और क्वेश्चन की यदि लैंग्वेज अच्छे से पढ़ोगे तो क्वेश्चन आसानी से आप कर लोगे बच्चों। कैसे? देखो यहां पे कह रहा है the total present age of Poonam and Rajni is 25 year more than the present age of Rahul. Poonam और रजनी की कुल वर्तमान आयु, पूनम प्लस रजनी जो राहुल से राहुल प्लस 25 कर देने पे बराबर है, समझे कि नहीं? पूनम और रजनी की कुल वर्तमान आयु राहुल की वर्तमान आयु से 25 वर्ष अधिक है, हमने ये लिख दिया। अब जो ये रजनी है, जो रजनी है कह रहा है रजनी राहुल से 5 साल बड़ी है, तो रजनी की जो आयु होगी राहुल में प्लस पांच होगा कि नहीं? बोलो हाँ कि ना। समझ गए ना? तो रजनी हमने यहां पे प्लस फाइव कर दिया, तो अब ये तो ऐसे ही रहेगा, रजनी की जगह हमने ये लिख दिया राहुल, राहुल कट गया, पूनम इक्वल टू पच्चीस माइनस पांच बीस आ गया। क्लियर है कि नहीं? नेक्स्ट क्वेश्चन देखो बेटा, इसे ट्राई करो। एक मां अपनी बेटी की वर्तमान आयु का 60 वर्ष है और टाइमर आपका ही है, फटाफट ट्राई करो, क्या आएगा आंसर? सब लोग ट्राई करो बेटा। क्वेश्चन की लैंग्वेज पढ़ो, बेसिक ही यही है क्वेश्चन की लैंग्वेज। क्लियर हुआ कि नहीं? चलो इसको ट्राई करते हैं। करेक्ट, मां उसकी बेटी की वर्तमान आयु का योग 60 वर्ष है, 6 वर्ष पहले मां की आयु बेटे की आयु की 5 गुनी थी। अच्छा देखो, उनकी वर्तमान आयु यदि एक्स है तो 6 वर्ष पहले क्या होगी?
बोलो बेटा, माँ और बेटे की वर्तमान आयु, तो क्या x, जैसे देखो सन एंड मदर की टोटल एज यदि 60 थी तो देखो क्या यदि बेटा देखो मैं मदर को क्या ये लिख सकता हूं, मदर को क्या मैं 60 माइनस सन लिख सकता हूं, लिख सकता हूं कि नहीं बोलो हाँ कि ना? मदर को 60 माइनस सन लिख सकता हूं। <laughs> अभिषेक चौधरी किस नाम पे देखें बेटा, maths by Nitin sir search कर लेना। क्या सर्च करोगे आपको आसानी से मिल जाएंगे, maths by Nitin sir search कर लेना, आपको आसानी से मिल जाएंगे। ठीक है, क्या सर्च करेंगे? Maths by Nitin sir, okay, आप इसे सर्च कर लेना, आसानी से मिल जाएंगे। यदि ये 60 माइनस एस कर सकते हैं, बोलो हाँ कि ना, लिख सकते हैं कि नहीं, बोलो हाँ कि ना बच्चों। ठीक है, हाँ ऐसे भी कर सकते हैं। यदि देखो हम श्याम को, यदि हम इसको x माने तो श्याम, यदि हम सन को ये माने तो मदर की ये 60 माइनस, क्या मदर को हम 60 माइनस एक्स भी तो लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। अब क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन ये कह रहा है कि छह वर्ष पहले, अच्छा छह वर्ष पहले यदि इनकी बात की जाएगी तो छह वर्ष पहले, तो छह वर्ष पहले सन की एज क्या आ जाएगी, एक्स माइनस सिक्स। मदर की यदि सिक्सटी माइनस एक्स छह वर्ष पहले तो माइनस छह माइनस छह घटेगा ना दोनों में। फिर कह रहा है कि छह वर्ष पहले माँ की आयु बेटे की आयु की पांच गुनी थी, पांच गुनी थी, छह वर्ष बाद बेटे की आयु क्या होगी, तो पांच गुनी कौन थी भैया, माँ हो जाएगी, तो पांच का इसमें मल्टीप्लाई कर दो, आपको इक्वल हो जाएगा कि नहीं। ध्यान रखना इक्वल करने पे छोटे पे मल्टीप्लाई करते हैं बच्चों। क्लियर हुआ कि नहीं, बोलो हाँ कि ना, ये चीज क्लियर है कि नहीं। हम इसे सॉल्व करें तो ये सिक्सटी है, माइनस एक्स है, माइनस सिक्स है, फाइव एक्स माइनस थर्टी है। क्लियर है। यदि हम इधर लिखें तो कितना आ गया थर्टी, ये आ गया थर्टी और सिक्सटी कितना आ गया थर्टी और माइनस सिक्स, और इधर यदि माइनस करें तो कितना आ जाएगा सिक्स एक्स। तो यदि ये ट्वेंटी फोर है इक्वल टू सिक्स एक्स लिख सकते हैं, x will be what four. अच्छा एक्स will be four है तो आपसे पूछा क्या है कि बेटी, बेटी की आयु क्या है, बेटी की यदि सन या डॉटर जो भी आप ले लो, यदि बेटी की आयु छह वर्ष बाद, अच्छा मदर की यदि हम देखें x माइनस यहां पे रखेंगे तो x माइनस फोर कितना आ गया बेटा, एक्स आपका सन की यदि फोर है, फोर ही तो आया ना, ये फोर ही आया कि नहीं? छह वर्ष बाद बेटे और किसकी पांच गुनी थी। ये समझ में आया कि नहीं? बोलो हाँ कि ना बच्चों, इतनी बात सबको क्लियर है कि नहीं? सर दोबारा बताइए एक बार। ओके बता देंगे मेरे भाई, बट अभी ये चीज क्लियर हुई कि नहीं ये पहले बताओ सब लोग। सिक्सटी माइनस एक्स, ये फाइव एक्स माइनस थर्टी और थर्टी और ये सिक्सटी, अच्छा ये थर्टी आ जाएगा, थर्टी इधर आ जाएगा और ये सिक्सटी आ जाएगा, ये नब्बे हो जाएगा ना, हाँ थर्टी और नब्बे आ जाएगा, नब्बे माइनस सिक्स तो चौरासी आएगा, बराबर six x, x will be fourteen, x will be fourteen. तो आपसे पूछा गया छह साल बाद, तो फोर्टीन प्लस फोर, छह साल बाद तो fourteen plus six will be twenty. आपका ऑप्शन कौन सा? Second option is right answer. Clear है? Twenty is right answer. Option गलत, क्वेश्चन गलत नहीं है, सही है। देखो फिर से बताए दे रहे, कह रहा है एक माँ और उसके बेटे की वर्तमान आयु का योग साठ वर्ष है, तो सन और मदर मान लो सिक्सटी वर्ष है। यदि हम इसकी आयु एक्स मान रहे हैं तो मदर की आयु सिक्सटी माइनस एक्स। अब क्वेश्चन आगे पढ़ते हैं, छह वर्ष पहले माँ की आयु बेटे की आयु की पांच गुनी है। छह वर्ष पहले, छह वर्ष पहले माँ की आयु बेटे की आयु की पांच गुनी है, तो बेटे की आयु मैंने ये लिख दी। छह वर्ष पहले माँ की आयु बेटे की आयु की पांच गुनी है। क्लियर है कि नहीं? इसको हमने इस तरीके से लिख दिया। क्लियर है कि नहीं? बोलो बच्चों, ठीक है। तो हमने सिक्स माइनस एक्स, इसमें छह घटाया, इसमें छह घटाया। अभी रुको, ये छह ऐसे घटा दिया क्योंकि छह साल पहले, छह साल पहले में पांच गुनी हो जा रही, दोनों में छह घटा के इसका पांच गुना कर दिया, रिपीट कर दिया, कर रहे हैं बेटा। तो यदि हम इसे थर्टी लिखें, अब पांच से इधर मल्टीप्लाई किया तो ये sixty minus x minus six और फाइव एक्स माइनस थर्टी, ये थर्टी इधर गया, ये सिक्सटी और thirty ninety minus six x equal to, ये इधर ऐड हो गया six x, six x equal to eighty four, चौरासी एक्स बराबर चौदह। क्लियर हुआ? ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन को ट्राई करिए। इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? आई होप क्लियर हो गया होगा। बेटा साथ हमेशा है मेरा, आप डोंट वरी, मेरा हमेशा साथ है और रहेगा, आप बिल्कुल परेशान मत हो, हमेशा साथ दिया है, देते रहेंगे, और आप सभी लोग मिलके साथ दीजिए एक दूसरे का। चलिए इस क्वेश्चन को ट्राई करिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, फटाफट ट्राई करिए। इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, सभी लोग ट्राई करिए।
टाइमर आपका ये है थर्टी। सभी लोग ट्राई करें। कह रहा है कि एक माँ उसकी बेटे की वर्तमान आयु साठ वर्ष है, छह वर्ष पहले माँ की। अच्छा ये सेम क्वेश्चन आ गया क्या? सेम है, ये ट्राई करो, ट्राई दिस वन। सभी लोग इसे ट्राई करो बच्चों। अच्छा फटाफट लाइक तो कर दो, सेम क्वेश्चन है, विजय वेरी गुड, मैंने चेंज कर दिया। सभी लोग ट्राई करो बच्चों, क्या आएगा आंसर फटाफट बताओ। ट्वेंटी, फोर्टीन, अब दिख रहा है ऑप्शन? ऑप्शन में परेशान हो जाते हैं बच्चे। अभी दिख रहा है? चलो, कह रहा है शौर्य ने अपने भाई से कहा मैं आपके जन्म के समय उतना ही आयु का था जितनी आयु की वर्तमान आयु में हूं। यदि शौर्य की आयु अड़तीस वर्ष है तो पांच वर्ष पहले भाई की आयु क्या थी? सभी लोग बताओ क्या आएगा आंसर। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, लैंग्वेज बेस है। फोर्टीन, very good very good. देखो शौर्य ने कहा अपने भाई से कहा मैं जन्म के समय उतनी ही आयु का था जितनी आयु का वर्तमान में है। तो जन्म के समय यदि शौर्य की आयु, अच्छा दोनों यदि स-, मैं अपने जन्म के समय उतनी ही आयु का था जितनी आयु आपकी वर्तमान में है, तो इसका मतलब क्या है क्वेश्चन का? ये लाइन बड़ी अच्छी। शौर्य ने अपने भाई से कहा मैं आपके जन्म के समय उतनी ही आयु का हूं। तो अभी आप ये देखोगे जितनी वर्तमान में है, तो अभी आप ये देखोगे शौर्य ने अपने भाई से कहा मैं आपके जन्म के समय उतनी आयु का था, जितनी आयु आपकी वर्तमान में है, यदि सौर्य की आयु अड़तीस है तो सौर्य की आयु अड़तीस है तो उसकी आयु वर्तमान में क्या, जैसे मान लो उसकी आयु, यदि सौर्य की आयु अड़तीस है तो पांच साल पहले भाई की आयु क्या थी, यदि भाई की आयु एक्स होगी तो क्या अड़तीस माइनस एक्स होगा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। तो टू एक्स बराबर क्या हम अड़तीस लिखेंगे, एक्स विल बी उन्नीस आएगा। और पूछा पांच साल पहले तो पांच साल पहले माइनस पांच करेंगे तो क्या फोर्टीन आंसर आएगा। D option is right answer. कई लोगों ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। समझ में आया कि नहीं? क्लियर है ये लाइन आपको समझ में आई कि नहीं? क्लियर है कि नहीं? बोलो हाँ कि ना। एक की एक्स होगी तो दूसरी अड़तीस माइनस एक्स होगी। इसे ट्राई करो बच्चों, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? पोल आपका ये है, फटाफट ट्राई करो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। Try this one. तीन वर्ष पहले अगर अगर पहले अमर और कल्पना की आयु का अनुपात आठ अनुपात ग्यारह था, दो वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात तीन अनुपात चार होगा, उनकी वर्तमान आयु। बेटा जब कभी भी सेम नंबर घट या बढ़ रहे हो तो आपको मैं ट्रिक बता रहा हूं, ट्रिक देखो सब लोग, ठीक है। ऐसे लिख सकते हो आठ रेशियो ग्यारह, दो वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात तीन अनुपात चार, कितने? दो वर्ष बाद, यदि दो वर्ष बाद की बात कर रहा है तो बेटा देखो कभी भी, ठीक है, यदि कभी भी आपको आ, उनकी देखो आ, उनकी तो कल्पना की वर्तमान आयु, तो कल्पना आ, तीन वर्ष पहले कल्पना, तो भाई देखो तीन वर्ष पहले यदि इतनी थी तो तीन घटा के ग्यारह से डिविजिबल होना चाहिए, तो तीन घटा के ग्यारह से डिविजिबल होना चाहिए कल्पना, तीन घटा के ग्यारह से, तो तीन घटा के क्या ग्यारह से डिविजिबल हो रहा है? कौन डिविजिबल होगा देखो जरा, ये होगा नहीं ग्यारह से, ये होगा नहीं, ये होगा नहीं, यही पचपन आ रहा है। A option is right answer. Clear है कि नहीं? बोलो हाँ कि ना। हो तो गया थर्टी सेकंड से पहले गोविंद, थर्टी सेकंड से भैया देखो जो भी आयु आएगी उसमें x प्लस थ्री करोगे ना भैया, जो भी आयु आएगी तो आप ऐसे ही तो लिखोगे बच्चा, देखो एट एक्स इलेवन एक्स, तो जो भी आएगा eleven x plus three answer आएगा कि नहीं? बोलो हाँ कि ना। तो जो भी आंसर आएगा वो थ्री घटा के ग्यारह से डिविजिबल होना चाहिए, ग्यारह से विभाजित होना चाहिए, तो थ्री घटा के ग्यारह से डिविजिबल एक ही ऑप्शन तो है।
ट्रिक से देखो बेटा, यदि हम ट्रिक से करें तो देखो और भी एक ट्रिक है इसका, यदि हम डिफरेंस निकालें तीन आ गया, इसका डिफरेंस निकाले एक आ गया, डिफरेंस बराबर कर दो, डिफरेंस यदि बराबर करें तीन का मल्टीप्लाई इधर नौ और बारह, तो कितना बढ़ रहा है क्या, एक एक बढ़ रहा है क्या, एक एक बढ़ने पे तीन साल पहले और दो साल बाद, तो तीन और दो माइनस तीन प्लस दो मतलब पांच। तो बेटा देखो जो ये वैल्यू आ रही एक यूनिट एक यूनिट एक यूनिट बराबर क्या आपका पांच आ रहा है ना, तो ग्यारह यूनिट बराबर पचपन, और आपसे बोला तीन साल बाद तो अट्ठावन नहीं आएगा, क्योंकि तीन साल पहले पचपन थी, तो प्रेजेंट क्या अट्ठावन नहीं आएगा? बोलो। प्रज्ञा की पाठशाला, गुड मॉर्निंग जगमोहन, क्लियर है कि नहीं? पोल बेटा नहीं, वो एक्चुअली क्या है, पोल ये लोग ऐसे ही बोल रहे हैं, ऑप्शन ही देना है और कुछ नहीं है। इसको ट्राई करो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, फटाफट ट्राई करो, ट्राई दिस वन, सभी लोग ट्राई करो फटाफट, क्या आएगा आंसर, सभी लोग ट्राई करो। सर तो हीरो हैं, अरे नहीं मेरे भाई, हीरो तो आप लोग हो हमारे। दो मित्र मणिक और अमन की वर्तमान आयु का अनुपात तीन अनुपात दो है तथा पांच वर्ष पहले अनुपात एक अनुपात था, दो वर्ष बाद क्या होगा? देखो पांच वर्ष पहले ये था, तो बेटा एक बात ये समझो कि पांच वर्ष पहले एक रेशियो दो था ना, ये पांच साल पहले था, और वर्तमान आयु दो अनुपात तीन है, पांच साल पहले ये था, वर्तमान आयु दो अनुपात तीन, तो ये जुड़ के आएगा ना, तो इसका डिफरेंस बराबर आना चाहिए। क्या ये प्लस वन बढ़ रहा है? बोलो हाँ कि ना? पहले बाद में, पांच साल पहले, तो एक एक, ये एक एक बराबर क्या पांच साल के है कि नहीं? बोलो बच्चों।
तो वर्तमान आयु क्या आएगी? वर्तमान आयु, ये वर्तमान है तो 10 और 15, बट इसमें हमें कितना 2 वर्ष बाद पूछा है तो 12 और 17, ऑप्शन बी। क्लियर है कि नहीं? क्लियर है कि नहीं? आई होप सबको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव होते हैं, इसे ट्राई करो। टाइमर आपका ये है, फटाफट ट्राई करो। सभी लोग इसे ट्राई करो, सभी लोग ट्राई करिए। टाइमर आपका खत्म होता है। देखो यहाँ पे हम ये कहते हैं कि तीन लड़के की आयु क्रमागत संख्या है, तीन लड़कों की आयु क्रम प्राकृतिक संख्या है। पांच वर्ष पहले सब छोटे और सबसे बड़े की आयु का अंतर कितना है? दस रेशो ग्यारह है। क्या है? दस रेशो ग्यारह है बच्चों। ये क्या बोला? दस रेशो ग्यारह है। क्लियर है कि नहीं? अच्छा दस रेशो ग्यारह आप निकाल रहे हैं तो कितने, पांच वर्ष पहले ही तो बता रहा है बेटा। बोलो हाँ कि ना, सब लोग बोलो। तो यदि अच्छा एक बात बताओ, तीन क्रमागत लड़कों की आयु लिखोगे तो ऐसे ही तो लिखोगे, x, x plus one, x plus two. पांच वर्ष पहले सबसे छोटे और सबसे बड़े की आयु का अनुपात कितना है? Ten ratio eleven, ten ratio eleven है ना, बोलो हाँ कि ना। तीन वर्ष बाद सबसे बड़े लड़के की आयु क्या आ जाएगी? अच्छा टेन रेशियो इलेवन दे रखा है तो हम इसे कैसे कर सकते हैं, चलो देखते हैं। टेन रेशियो इलेवन किसका दे रखा है बच्चों?
यहां दे रखा है जैसे पांच वर्ष पहले सबसे बड़े, तो पांच वर्ष पहले यदि मैं इसे देखूं तो पांच वर्ष पहले इसमें पांच घटाना पड़ेगा, इसमें क्या करना पड़ेगा, पांच घटाना पड़ेगा। पांच वर्ष पहले सबसे छोटे और सबसे बड़े, तो x minus five सबसे बड़ा x plus two minus five, इसका रेशियो टेन रेशियो इलेवन, सबसे छोटा ये सबसे बड़ा ये, पांच घटा दो इसमें, क्लियर है कि नहीं। अच्छा जब घटाया तो x minus five x minus three equal to ten upon eleven, यदि eleven x minus fifty five ten x minus thirty, तो x will be कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। बोलो हाँ कि ना, x twenty five आ गया। तीन वर्ष बाद सबसे बड़े लड़के की आयु क्या होगी, तो सत्ताईस ही आ गया, सत्ताईस और ये आ गया पच्चीस दो सत्ताईस, और तीन वर्ष बाद तो तीस आएगा। ऑप्शन इसमें मैंने गलत दे रखा है, तीस सबसे बड़े लड़के की आयु तीस वर्ष आएगी, चौदह रेशियो सत्रह नहीं, ठीक है, तीस आएगा, ऑप्शन गलत दे रखे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करो, ये भी सेम क्वेश्चन है, इसे ट्राई करो। अच्छा इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, इसे ट्राई करो बच्चों, what should be correct answer, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। टाइमर आपका ये ये सही है, वो रिपीट हो रहा था, ये सही क्वेश्चन, इसे ट्राई करो सब लोग। इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, फटाफट ट्राई करो। अच्छा आप सभी लोग लाइक तो कर दो बच्चों। दस वर्ष ए बी से दस वर्ष बड़ा है, बी सी से पांच वर्ष बड़ा है, ए सी का तीन गुना है, आपको ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करना है। देखो यदि हम इसको ऐसे लिखे बेटा तो इसे ये लिख सकते हैं यहाँ पे कि जो आपका ए है वो कितना, यदि हम सी को एक्स मान लें, सी यदि आपका एक्स है, देखना सी यदि एक्स है क्योंकि ए सी से ए, ए सी से तीन गुना है, तो सी कितना होगा बेटा, ए सी से, तो ए कितना होगा थ्री एक्स होगा ना। फिर कह रहा है बी जो है वो एक्स प्लस फाइव है, पांच वर्ष बड़ा है, बोलो हाँ कि ना, बोलो बच्चों। अब यहां पे बोला है ए बी से दस साल बड़ा है, ए बी से दस साल बड़ा है, तो ए बी से दस साल बड़ा है, तो यदि हम x प्लस फाइव में यदि दस साल इसमें जोड़ दें, ये ई के बराबर होगा थ्री एक्स के, तो यदि हम इधर लिखें टू एक्स बराबर क्या फिफ्टीन के आएगा क्या, इधर देखो बेटा, क्या ये बात सबको समझ में आ रही है कि नहीं, पहले बताओ।
ये बात सबको समझ में आ रही है? तो 2x बराबर ये 15 आ जाएगा, तो x is equal to seven point five आ जाएगा। बोलो हाँ कि ना? अच्छा ए की आयु बतानी है तो ए की आयु यदि हम इधर मल्टीप्लाई करें 7.5 और तीन तीन पचे पंद्रह, बाईस दशमलव पांच आएगा। ऑप्शन कौन सा? बी। समझ गए ना? <laughs> कुछ लोग हंस रहे हैं सर उसमें ऑप्शन नहीं सही था क्या? अरे भाई नहीं था, आप क्या करें बताओ, फांसी दोगे? इसे ट्राई करो। अच्छा इसका क्वेश्चन का आंसर क्या है? अमित अनिल से उतना बड़ा है जितना जितिन सुमित से बड़ा है। अनिल अमित सुमित की आयु का सम ये है, इसे ट्राई करो सब लोग, सभी लोग इसे ट्राई करो बेटा। एक बार फिर से देख लो। अच्छा ये कह रहे हैं फिर से समझा दो। देखो यहाँ पे सी यदि एक्स होगा तो ए सी से तीन गुना है, फिर जो बी है वो सी से पांच साल बड़ा है, फिर कह रहा है बी में यदि दस साल जोड़ दिया जाए वो ए के बराबर हो जाएगा। हमने वही किया जो क्वेश्चन कह रहा है, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका होमवर्क है, कल आप लोग इसे ट्राई करना। ये होमवर्क क्वेश्चन है आप लोगों का, इसे आप लोग ट्राई करोगे, ठीक है। फिर हम लोग मिलते हैं अपने अगले session में। कल फिर हम लोग आएंगे बारह बजे क्लास डिस्कस करेंगे आप लोगों के साथ, और आप लोगों के यही एज के क्वेश्चन होंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अपने अगले session में। Thank you so much, जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर। सभी लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें, जहां भी रहें बिंदास रहें। और हाँ, वीडियो पे लाइक करना और शेयर करना और कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलें। Thank you so much, जय हिंद। ये होमवर्क क्वेश्चन जो मैंने दिया आप लोग इसे ट्राई करेंगे, ठीक है। कल फिर 15 क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही, thank you so much.